सच साहस सरोकार बीजेपी की राष्टी सच्यूप पंकजा मुंडे बोली मैं लोगों के दिल दिमाग में रहूंगी तो मोदी जी भी मेरा करियर खत नहीं कर सकते नोट बंदी के खिलाफ दाखिली आज काओं पर सुप्रिम कोर्ट बार अक्टूबर को करेगा सुनवाई केंद्री ग्री राज्यमंत्री आजा मिस्टा टेनी बोले राष्ट निर्माण में अपना योगदान करे कॉंग्रेस नमस्कार मैं हूं मैं यूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्रायम टीवी रुख करते हूं उत्यप्रदेश की बड़ी खबरों के ओर सियम योगी आधितनात की दौरे पर हैं नाम रामनगरी के दौरे पर सियम योगी ने लता मंगेसकर चौक का उदखाटन सियम योगी ने किया बताने की स्वा लता मंगेसकर की 93 जैनती पर कार्टरूम का आयोजन किया गया वहीं मंगेसकर चौक के उदखाटन के दौरान सियम योगी के साथ कई भी जेपी नेता भी मौके पर मौझूद रहे कि कलार संगीत के लिए उनका पुरा जीवन समर्पित था और मर्यादा पुसुतम स्री राम स्री क्रिस्ट और भारत के राष्ट भगति से समधित गीतों को एक नई उचाई के दे करके कि अनोंने संगीत की अपनी पवित्र साधना को प्रतेक भारतिय के लिए बंदनी बनाया और इसलिए जब लटादीदी हमारे पीच में नहीं रही कि रादय ब्रधान मंत्री जी की पेंड़ा से लटादीदी ने पुरा जीवन भगार्राम की भक्ति और साधना के लिए समर्फित किया दोनका पहला स्मारक भी भक्वार्राम के धाम पर ही बने और आज एक पहला स्मारक लता चौक के नाम पर यहां पराज समर्फित करते लखनौ में समाजवादी पार्टी आज अपना राज सम्मेलन कर रही है प्रदेश अध्यक्ष चुनाओ समेट कई एहम प्रस्ताओं पास किये गए जानकारी की मुताबिक इस सम्मेलन का आयोजन रमाबाई अम्बेटकर में किया जा रहा है बतादी की सपा मुखिया अखलेश यादव ने सभा को संबोधित किया और इस दोरान प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर एक बार फिर से नरेश उत्तम को चुना गया इसके साथ ही अखलेश यादव ने अपने संबोधन में 2024 के चुनाओ को लेकर मौजूदा सरकार पर निशाना साधिते हुए कहा कि बीजेपी का मुकाबला सिर्फ सपा कर सकती है हम समाजवादियों का ये सबना जरूर है कि जो समाज में बांटने वाली ताकते हैं उनको सत्ता से बाहर निकालने का काम हम लोग मिल करके करें और अगर पीशे मुड करके देखे हम जिस समय पिछला लोकसबा चुनावता 2019 का उस समय भी समाजवादियों ने कोशिश की थी और वो एतिहासिक फैसा लिया था जो ये देश के तमाम करोडों लोकसबना देख रहे थे कि बहुजन की ताक्तें एक साथ एक मंच पर खड़ी हो जाएं जो कभी डाक्टर राम मनो अलोया और हमारे सम्विधान के रचेता जिनों ने सम्विधान मनाया बाबा साथ भीम राम मेडकर जी ने देखा था समाजवादी लोग जो चाहते थे कि बड़ी जीत हासिल हो लेकिन जिस तरह के लोग सत्ता में हैं उन्होंने हर चीज का दुर्प्यों किया हम काम्याब नहीं हुए उसके बाद दुबारा समाजवादियों ने और हम लोगों ने मिल करके बाइस का चुनाव लड़ा था जो हमारी विचारधान से मिलते जुल लोग थे जो उस समय संगर्ज कर रहे थे बीजेपी को हटाने के लिए उन सब को साथ ला करके हम लोगों ने एक मंच पर एक गड़वन्दन तयार किया PFI पॉपलर फ्रेंट ओफ इंडिया पर कठोर कदम उठाते हुए केंडर सरकार ने इसको पांच साल के लिए प्रतिबन लगा दिया जनकारी के मुताबी के ग्रिहमंत्राले ने इस संगठन को प्रतिबन्दित घोशित कर दिया है इसके साथ ही केंडर सरकार ने PFI पर सभी सहयोगियों और मोर्चों को गैर कानूनी गतिविधी रोक थाम अधिनियम यूपीय के तहत पांच साल के लिए वैद घोशित कर दिया है इसके साथ ही PFI को यूपीय की धारब 35 के तहत 42 प्रतिबन्दित आतंकी संगठनों की सूची से जोड़ा गया है वहीं रिहै कि इंडिया फाउंडेशन समेत आठ और पर भी एक्सन लिया गया है PFI पर केंडर सरकान ने लगाए गया बैन को लेकर CM योगी आदितनात और डिप्टी CM विर्जे स्पाठक ने ट्वीट किया है महराज गंज में 43 वे बिश्व परेटें दिवस के मौकी पर भारत नेपाल सीमा परिश्थित बेलहिया में भारती परेटकों का फूल माला पहना कर स्वागत किया गया कारक्रम में नेपाल के ग्रिह मंत्री बाल कृष्ण खाड ने नेपाल में भारत समेत अन देशों से आए सभी परेटकों का स्वागत किया कालकरम के दौरान नेपाली ग्रिह मंत्री ने भारत के प्रधान मंत्री के नेपाल के प्रती योगदान को साराहा वहीं भारती परियतक लाला राम जो दिल्ली में सोनाली बॉर्डर होते हुए आए हैं उन्होंने कहा कि वो नेपाल में हुए स्वागत से बहुत खुश है और मोदी जी की नेपाल यात्रा को लाला राम ने पर्याटन की दिशा में मिल का पत्थर कहा कि अभी इस बोर्डर में बिल या जो सुनल से बचाना जाता है यहां पर इंप्रेटन की दिया हुआ इसा लोग तभी देखने के और आपको मन के पूरा देखने के मैं आया आए तो मुझे अरिशा आप्तिक स्वागत इदर मिला हर्दोई में बगवली थाना शेतर में रिटार्ड होम गार्ड और उसकी पत्नी की गला काट करा हत्या की घटना सामनी आई है इस घटना की सूचना पर पहुची पुलिस ने शब को कबजे में लेते हुए पोस्माटम के लिए भीज दिया है और इस मामले में पुलिस जाच कर रही है जल्दी इस पूरे मामले का खुलासा करते हुए दोश्यों को गिरफतार कर जेल भेजा जाएगा महराज गंज जिले के निचलॉल में सोनार मार्किट में तमंचा लहराते बाइक सवार दो अपराधियों ने कस्बे में देहशत मचा दी प्रतक्ष दर्शिकों के मुताबिक अपराधि में रोड से तीलू या रोड पर हाथ में तमंचा लहराते और बाइक दोडाते रहे और बैपारियों को अपनी दूकाने बंद करने की धंकी देने के साथ आभधरता करने लगे जब लोगों ने इसका विरोड किया तो अपराधियों ने तमंचे का दर दिखाते हुए दोबारा धंकाया जिसके बाद पुलिस बैपार मंडल के सदस ने थाने पर जाकर इस घटना की सूचना दी जिसके बाद पुलिस ने दूकान में लगे सीसी टीवी कैमरे में फोटे महराज गंज जिले के निचलॉल में सोनार मार्किट में तमंचे लहराते बाइक सबार दो अपराधियों ने कस्बे में देश्चत मचा दी अपराधि में रोड से रोड पर हाथ में तमंचे लहराते हुए बाइक दोडाते रहे और बैपारियों को अपनी दूकाने बंद करने की धंकी देने के साथ आभधरता करने लगे जब लोगों ने इसका विरोड किया तो अपराधियों ने तमंचे कदर दिखाते हुए दोबारा धंकाया जिसके बाद पोलिस बैपार मंडल के सदस ने थाने पर जाकर इस घटना की सूचना दी जिसके बाद पोलिस ने दूकान में लगे सीसी टीवी कैमरे में फोटेस के जरिया अपराधियों की पहचान करने में लगी हुई है हमीरपूर में राट तैसिल शेत्र के ददरी गाओं में मन्रे का योजना में जमकर धानले बाजी की जा रही है बता दे ग्राम प्रधान और सचिव की मिली भगत से ये फरजी वाड़े का खेल खेला जा रहा है और जब ग्रामीरों की सूचना भनक लगी तो अधिकारियों में इसकी शिकायत की गई लेकिन प्रशासन की तरफ से कोई कारवाई अभी तक नहीं की गई जिसको लेका ग्रामीरों लोग इस फरजी वाड़े की उचिस्तरी जाच कराकर दोशियों पर कारवाई की मांग कर रहे हैं कि आ अर। नाम करन है मेरा जवाबकर बना है कि कि छिए का अल्णक खात लगा है उसमें payment दूसरी जगा चला जाता है मैं बरावर क्या करता हूं मेरे में पेमेंट आता ने हूं बरावरapter तो मेरी उम्र नहीं है तो बोलो मेरे से रुपया निकाल ले जाते हैं और मेरी उम्र नहीं है पंदा देल पैसा डाड एकल तीन सर रुपे कमीशन मिलता है किस चीज का पैसा डाला है जाब काट का कभी काम करने गए नहीं कि क्या करते हो उच्सने जाठी राइकल क्या नाम है किया आए अधारि मेरा Expedition T किया मामला definitely यो ग्रह्म बनचाहस रेद्य मन्दी कम घीजा जाता है उसमें जो भुक्तान किया जाता है उपलमे फ़र्जी तवल रहा है मतलब जो बच्चे ऊ सकूल कानपूर में तीन जून को ही हिंसा मामले में क्राउड फंडिंग की आरोपी बनाए गए हाजी बसी की मुश्किले बढ़ गई हैं कानपूर पुलिस की रिपोर्ट की अनुसार डियम विशाख ने एनसे लगाय जाने की पुष्टी की है डियम ने बताया कि रिपोर्ट अब लखनव इस्थित एनसे बोट भीजी जाएगी जिस पर अंतिम फैसला लिया जाएगा इसके साथ ही ये भी बता दें कि हिंसा के लिए लाखो रुपे की फंडिंग की बात पुलिस के जाच में सामने आई है वही हाजी वसी की SIT ने 5 जुलाई को लखनव एरपोर्ट से गिरफतार किया था तब से वसी जेल में बंद है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे समभादाता अनील हम से जुडेंगे आनिल हाजी वसी पकड़े गए हैं किसको लेकर क्या जानकारी है कानफो इंसा मामले में हाजी वसी पर एने से लगाए गया है और पुलिस ने एपनी जो रिपोर्ट है डीम को बेज दिया और डीम की संस्तिती के बाद इस पर एने से लगा दिया जाएगा इसके लाबा मैं यह भी बता दू कि कानफो इंसा में यह जेल भीजा गया था इसको लखनों से एसाइटी टीम ने ग्रत्तार किया था इसके पास क्राउट पंडिंग की काफी पैसे इकट्टा करके लोगों पर लगाया था और इसका जो पुत्त्र है वो भी इसमें इन्व बदायू में सिक्षकों का एक बड़ा फरजी वाड़ा सामनी आया है एक बार फिर से जिले में पांच फरजी सिक्षक मिले हैं जिनकी आवेदन पत्र और मूल दस्तावेज में बड़ा अंतर मिला है ऐसे में विभाग की ओर से इन सभी सिक्षकों को सेवा समाप्ती के कि अग्या तर्जी को नहीं कह सकते हैं इनका उनस्तर रजान बाटी के इपांस टीचर है इनके मिसमेटिंग आप नंबर है अब अबर मार्स उत्मी कुछ है आलायन कुछ और अधरे तो यह पतलार मार्मी कुछ न्याले में रबित थे वहीं से अंज्यान में आया वे इसम कि अधिया नहीं गया है इसलिए का बुच्वरी का मिसम नहीं उत्ता और पांस मार्स वजा रिश्कित को कासमा देश्कित पैट इनको कि वहां करते हैं राय बरेली के शहर कोटवाली शेतर मार्केट में सिटी मजिस्ट्रेट ने अवैद बिल्डिंग के कारोबारियों पर सिकंजा कसा है जानकारी के मुताबिक इन दिनों अवैद बिल्डिंग का कारोबार बदस्तूर्चरम पर चल रहा है देखने को मिल रहा है आपको बताने के लगभग दो दरजन के उपर अवैद मानक विहीन बिल्डिंगों को सिटी मजिस्ट्रेट ने सील कराया इस दोरान उनों ने बिल्डिंगों के मालिक को कई बार कारण बता और नोटीस भी भीजा इसके बावजूद भी बिल्डर अपनी मनमानी करते हुए बिल्डिंग में काम लगाये हुए थे जहां अवैद बिल्डिंगों पर जिला प्रशासन ने चाबुक चलाते हुए बिकास प्राधिकरण की टीम के साथ शेहर कोतवाली शेत्र मार्केट में बन रही मानक विहीन बिल्डिंग को भारी पुलिस बल की मौजूदगी में सील करवा दिया हर्दोई में पाली थाना शेत्र के महदीपूर गाओं में एक दमपत्ती नुड़ा में साथ रह रहा था वहीं पत्नी की संदिग्द परिस्तितियों में मौत हो गई जिसके बाद ससुराली जनों ने म पुलिस ने 6 लोगों पर मामला दर्श कर लिया है जिसके बाद पुलिस ने इस मामले पर कारवाई शुरू कर दी है अब पर हमें आये इनके घर तो हुआ रड़के मरी मिली तो हुआ रहा रहा लेटी मिली तो हुआ जनाय लगों वेटे थे बाद बेटे थे और कोई ने इस अब फिर हुआ तो हुआ थाने आया है यहा मस्तिरवाई नहीं कुछ वही तो अलिगड के थाना कौरसी इलाके के दोहरा माफी में स्टी पी आई जिला को ओडिनेटर निजामुद्दीन को स्टी अफ ने हिरासत में ले लिया जानकारी के मुताबिक निजामुद्दीन की गिरवतारी के बाद पत्नी और बेटा कौरसी थाने पहुचे लेकिंपूलिस की तरफ से उनको कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है जिसकी जानकारी निजामुद्दीन की पत्नी नूर जहाने मीडिया को दी अलिगड के थाना कौरसी इलाके के धौरा माफी में SDPI जिला को ओर्डिनेटर निजामुदीन को S.T.F. ने हिरासत में लिया है निजामुदीन की गिराफतारी के बाद पत्मी और बेटा कौरसी थाने पहुचे लेकिन पूलिस की तरफ से उनको कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही है इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे समवादाता नितीश हम से जुड़ेंगे नितीश निजामुदीन को गिराफतार किया गया है क्या कुछ जानकारी है इसको लेकर दनेवार नितीश तमाम जानकारी हो के लिए यह दनेवार नितीश तमाम जानकारी हो के लिए हर्दोई के संडीला शेतर में 19 सितंबर की देर शाम बैंक मित्र को गोली मार का लूट पार्ट करने वाले दो बदमाशों को कचोना शेतर गड़ी कमालपूर मोड के पास पुलिस ने मुटभेड में गिराफ़तार कर लिया पुलिस ने उनके पास से तमन्चा और लूट में इस्तमाल की गई बाइक को बरामत कर लिया इसके साथ ही पुलिस ने आरोपियों के पास से 51,000 रुपए भी बरामत किये हैं कि अपरेशन चकरुयों के तहट चेकिंग चल लए थी जिसमें यहां थाना कचोना में दो बदमाश क्या दो वेक्ती मोटर साइकल से आते दिखाए दिए रोकने पर रोके नहीं हैं उन्हें पुलिस पार्टी पर हमला किया उन्हें पुलिस द्वारा आवश्यक बल में बैंक मिदर्स से लूट करी थी और जो मुखिर था वो यहीं का निवासी है उसको कुछ पैसे बहे दे दिये थे शेज़ बचे पैसे देने आये थे जिसमें की पुलिस से उनके मुद्विर हो गई गई राइबरेली में सरेनी कोटवाले शेतर के रासी गाओं में पिता की डाट से नराज होकर गंगा नदी में कूत करात्महत्या करने जा रही दो बेहनों को पुलिस कर्मियों ने दोड कर बचा लिया जानकारी की मुताबिक अकसर पिता दोनों बेहनों को मारता पीटता रहता है जिससे आहत होकर गंगा घाट पर बने पुल में दोनों बेहने चलांग लगाने जा रही थी वहीं पुलिस कर्मियों ने ग्राम प्रधान और पिता को मौके पर बुलाया और उनके बाद समझा बुझा कर घर भेज दिया दो बहने गंगानदी में कूदने आई थे फुल के उपर पुलिस टीम चेकिंग कर रहे थे बचा लिया है क्या है फुरू यह बंदना और संजना नाम की दो लड़की है जो छोटे लाल नाम के बैक्ति की लड़की है जो राशी गाउं की है यह दोनों अपने घर से किसी बात इसको नाराज हो करके यह आ गई थी और हमारी गंगासो जो सरेनी पुलिस टाना चेकर का है यहां पुलिस टीम की बहुत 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 ही देता हुए अलिगड में सासनी गेट थाना इलाके के खीरनी गेट पुलिस चौकी के सामने बाके बिहारी स्वीट सेंटर के मालिक से 15,000 रुपे महिने की रंगडारी मांगने का मामला सामने आया है जानकारी के मताबिक वाटसअप चैट के माध्यम से रंगडारी मांगी गई और रंगडारी ना देने पर कारोबार बंद कराने की आरोपियों ने धमकी दी है जिसके शिकायत पुलिस थाने में स्वीट सेंटर के मालिक ने किया है फिलहाल पुलिस प्रशासन की तरफ से कारवाई की बात कही गई है महराज गज में बीती रात निचलॉल कस्वे में अपराधियों ने एक यूवक को दोड़ा कर तमंचे लहराय और यूवक से अभदरता की अपराधियों का तमंचे लहराने का वेडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस मामले में पुलिस तब तीश में जुटी हुई है अभी तक अपराधियों का पता नहीं चल पाया है उत्रप्रदेश की खबरों में बस इतना ही देज़ दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी प्राइम टीवी